तो देखिए आप रह गया एक section 26, 22 कर लिया, 23 कर लिया, 24 कर लिया, 25 अभी देख लिया, 27 कर चुके हैं, एक रह गया है, 26, 26 भी देख लेंगे हम, यानि ये chapter ending पे चल रहा है सर, इसमें भी interest वाली बात कही गई है, तो इसलिए कर लेना चाहिए, कितने घर हैं, इसके पास house, municipal, एक ही घर है, तो फटा-फट format बना लेते हैं, पिछले class के अंदर हमने, पिछले class कह रहा हूँ, अभी हमने last में unrealized rent कर लिया है, वैसे इतनी बड़ी तो जूरत भी नहीं पड़ती, मैं ऐसे ही आ गया है, ये क्या हो रहा है, हां जी, सवाल पढ़ लेते हैं, कहता है, x के पास, जिसको visual नहीं है, थोड़ा नीचे कर देते हैं सवाल को, कहता है सर, x के पास एक घर है, डेली में, municipal value आपका एक लाख रुपए है, mv है हमारा, एक लाख रुपए, सर, fair rent है, एक लाख, 40,000, where the standard rent, एक बीज, sr, एक बीज, during the previous year, 20, 21 house vacated, आपका घर खाली था, एक चार से 30, 6 तक, being the self-occupied, his residential purpose, सर, self-occupied हो गया न, आप खाली नहीं मानें गया इसका घर है, तो expected rent आ जाता है, हमारा यहाँ पर कितना, higher, lower, यानि, एक बीज, 8 रिपल जो आर लेंगे हम, कहता है question में, it was the let out, let out था एक साथ, 2020 में, 15,000 रुपए से महिने से, क्योंकि 36 तक था एक साथ, तो 15,000 रुपए महिने के हिसाब से था, he could not realize the rent of one month, and condition number 4 are satisfied, अगर आपको बोलेना ना, कि condition number 4 इसने फुल्फिल किया या नहीं किया, तो नीचे assumption में note में दे देना, जी इसने फुल्फिल कर दिया होगा, और इसको आप minus कर देना, बड़ी सीधी सी बात है, ना बोले तो, क्योंकि अभी तक तो सवाल में बोल रहा है, तो आपको पता है, कई बार ना बोले, तो आप बोलोगे है या नहीं है, तो आप मान लेना कि होगा, और नीचे rule number, दे देना note में, वी assume that, जो हमारा honor है, जो भी हमारा है, honor उसने rule number 4, जो हमारा है, वो satisfy किया है, उसके हिसाब से answer लिखना है, आपने, he make the following expenditure, respect of house property, 2011 में ये भी सवाल आया है, municipal tax, ठीक है सर, repair, किसी काम का नहीं, fire insurance, किसी काम का नहीं, land revenue, किसी काम का नहीं, ground rent, किसी काम का नहीं, where paid during the year, इसने loan ले लिया, taken 1-4-17 में, 12% के हिसाब से, construction of house, which was completed, तो सर, loan का point है, तो इसको अलग से कर ले, तो बहतर है, अब हम 8RRR मान लेते हैं, तो कितने महीने तक रहे गया सर, 1-7 से 9 महीने तक, सर, 9 से multiply करेंगे, तो क्या आएगा, 1,35,000, अब तो tension ही नहीं सर, अब ये खुद ही बोल रहा, 1,35 मिला, तो ये सी को मान लो, 1,35,000, इसमें से minus कर दें, है ना question में, sir, empty है question में, अब आ गया, NAB, 1,00, sir, minus कर दो, 24, A, 36,000, और minus कर दो, sir, 24, अब 24, भी समझ लेते हैं, ये रहा हमारे पास, पूरा साल, सवाल में कहता है, जी लोन लिया, 14,17 को, सवाल में कहता है, लोन लिया, 14,2017 को, कितने का लोन लिया, sir, 2,00, 12,00 के हिसाब से है, for the construction of the house, which was completed, 28,2019, और ये घर, हमारा construction, complete हो गया, 28,2019, यानि, sir, 28,2019, यानि, 19,20 के अंदर, ये deduction ले चुका है, pre-construction period की बात होगी, तो, 31, 3, 2, 2019, से हम consider करेंगे, पहले ये देखिए, कब से consider करेंगे, 31, 3, 19 से, समझ में आ रहा है यहां तक बार, आगे कहता है, ये, 50% loan, repayed, 30 June, 30 September, 2020, हमारा current year, जो बनता है, वो बनता है, sir, 14, 2020 से लेके, 3, 21, sir, सवाल में क्या कहता है, sir, सवाल में ये कह रहा है, examiner, कि आपने 30 September, यानि यहां बीच में, आपने 50% का loan, पे कर दिया था, current year में, क्योंकि current year ही है, 30 September 2020 कब जाएगा, current year के अंदर ही fall करेगा, तो current year में, आपने 50% loan, पे कर दिया, means, यहां से यहां तक, तो आपके पास 2,00,000 का कर जा रहा, लेकिन यहां आपने payment कर दिया, और यहां से यहां तक, आपके उपर कर जा रहा, स्रिफ और स्रिफ, तो current year का ब्याज निकाला जाएगा, 2,00, 6 महिने पर, एक लाग का 6 महिने, ठीक है, PCP की बात कर लेते हैं, सर, यहां से यहां तक, सारा time हमारा PCP का है, और PCP अगर हम find करें, तो क्या बनता है, कितने महिने हो गए, 24, तो सर, 2,00, इंटु 12 बटे में 100, इंटु 24 बटे में, इंटु 1 बटा में 5, कितने आगे, 1 by 5, 24 by 12, फिर से 9,600, यह था PCP, pre-construction period, pre-construction period का 9,600, आगे चलते हैं, सर, current year का कैसे निकाले, ध्यान दीजिएगा current year का, सर, 2,00, पे, थोड़ा मैं उपर, 2,00, पे 12%, और वो भी सर, 6 महने का, और सर, 1,00, पे, side में कर देता है, कितने आगे सर, 2,00, पे 12%, कितने आगे, 12,000, और सर, 1,00, पे, 12%, और वो भी 6 महने का, सर, यह आदेगा, 6000, इसका मतलब सर, सर, unrecorded amount, 15K-Q, अभी देखते हैं, क्या आगया, 6000, टोटल आगया, 18,000, तो सर, 18,000, करेंट इयर का, और यह, इंट्रेस्ट हो गया, 18,000, 27,000, अभी चेक कर लेते हैं, कुछ बच्चे कुछ सवाल पूछ रहे हैं, अभी देखते हैं आपका, स्टूडेंट का कहना है, सर, 8RRR, 8 महिने का होगा, 1 महिने का, Unrecover है, अच्छा, कहता है, एक महिने का, बिल्कुल सही जवाब, सर, एक महिने का, Unreliable, तो यहाँ पे कितना लेना चाहिए, देखो, थोड़ा सा Error हो गया, वो तो सही है, जितने बच्चे लाइव रहते हैं, वो बता देते हैं मुझे, नहीं तो मैं तो ऐसे ही कर दूँ, इंटू में 8, एक बीस, चलो फटा फट ठीक कर लेते हैं, अब यह आ गया, अब ठीक है, अब माइनस करके यह भी गलत आ जाएगा, कितने आएंगे इसका 30%, अब माइनस करके बता दीजे, आई एच पी, बताईए, हाँ, कितने, 45, 900, सर यह सवाल भी खतम हो गया, इसके अंदर भी हमने दोनों बाते देख लिए, कितने, कितने रहे अंदरे रहे, कितने, अजंदरे बताईव इसके दोुझन कितने, अज़फजब कितने, झाल झाल